permittivity. तो इस टॉपिक का जन्म कहां से होगा? permittivity, हलवा सा टॉपिक है, बहुत समय नहीं लेंगे। And relative permittivity, देखो बहुत ही आसान सा टॉपिक है, समझो क्या हुआ। हमने कूलम्स लॉ में अभी तक पढ़ा था कि अगर दो चार्जेस हैं Q1 और Q2 और उनके बीच में centre to centre separation R है, तो इनके बीच में जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगती है वो होती है K Q1 Q2 by R square. यहां तक बात की थी। हमने आपको ये बताया था कि जो कांस्टेंट K है ये डिपेंड करता है मीडियम पे, डिपेंड्स अपॉन मीडियम, ठीक है। K की वैल्यू एयर में कुछ और होगी, वाटर में कुछ और होगी, ग्लास में कुछ और होगी। आज के लेक्चर में हमने देखा कि ये जो K की वैल्यू है इसको किताबों में ऐसे लिखता है one by four pi epsilon, E नहीं पढ़ना, क्या पढ़ना? Epsilon, epsilon E, one by four pi epsilon, यानी इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स का फॉर्मूला बनेगा one by four pi epsilon Q one Q two by R square. Epsilon naught मत लिखना, कई लोग सोच रहे हैं एप्साइलन। अब ये एप्साइलन क्या होता है, इसको हम बोलते हैं permittivity of medium. तो ये रहा टॉपिक का इंट्रोडक्शन, क्या कि दो charges Q1 Q2 R distance पे किसी मीडियम में अगर रखे हैं तो उनके बीच में लगने वाली इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, रिपल्शन भी हो सकता है, अट्रैक्शन भी, तो आप समझते हैं सेम तरह के चार्ज होंगे, रिपेल करेंगे, अपोजिट होंगे, attract. That force is K Q1 Q2 by R square. और आज K की भी वैल्यू रखी one by four pi epsilon Q1 Q2 by R square, और एप्साइलन को बोलते हैं permittivity of medium. जरा ध्यान से देखो यहां पे कि एप्साइलन की वैल्यू जितनी बड़ी होगी फोर्स उतनी छोटी हो जाएगी। मतलब जिस मीडियम की permittivity जितनी ज्यादा, वहां पे फोर्स बिटवीन चार्ज उतनी कम। यार इसका फील क्या है, मतलब क्या सर? permittivity तो मतलब परमिट करना चाहिए था, परमिट करेगा तो फोर्स बढ़नी चाहिए। जरा सोचो नाम क्या है, नाम दे रहे हैं ये बड़ा खूबसूरत था, permittivity. permittivity मतलब अलाउ करना, तो अगर ये अलाउ कर रहे हैं तो फोर्स को तो बढ़ना चाहिए ना, फोर्स को तो अलाउ होना चाहिए बढ़ने के लिए, पर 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 फोर्स डिक्रीज कर रही है। इसको समझते हैं मतलब क्या है। permittivity का मतलब है that it permits its it permit its own field, its own field To, to decrease the interaction field between charges. आराम से, permittivity का मतलब it permits its own field, मतलब मीडियम की कोई प्रॉपर्टी है, मीडियम की कोई प्रॉपर्टी है permittivity, that it permits its own field, अपनी खुद की फील्ड को परमिट करता है कि जाओ चार्जेस के बीच की फील्ड को कम कर दो। जैसे मान लो ये दो चार्जेस हैं Q1 Q2, आपस में इंटरैक्ट कर रहे थे, इंटरैक्ट मतलब कुछ मान लो कुछ फोर्स वगैरह कुछ चल रही थी कहानी। अब किसी मीडियम में डाला तो मीडियम के पास एक प्रॉपर्टी है permittivity, इनकी फोर्स को परमिट नहीं कर रहा, अपनी फील्ड को परमिट कर रहा कि जाओ जाओ और इनकी फील्ड को तोड़ दो। यानी किस चीज को परमिट कर रहा, फोर्स को परमिट कर रहा कि फोर्स लगाओ, बढ़ जाओ फोर्स, जितनी फोर्स लग रही है लगने दो, नहीं, उसको रोक रहा, विलेन की तरह आया। permittivity नाम से तो लग रहा है कि अलाउ कर देगा, है ना, जैसे किसी मूवी में विलेन का नाम रख दें हम राम खिलावन, है ना, तो नाम से तो लग रहा है कि वो राम है, भला करेगा, पर भला नहीं करेगा, बुरा करेगा। समझ में आ रहा है? ये ऐसा विलेन है जो राम खिलावन नाम से आया, नाम तो दे रहा है permittivity की, जाओ परमिट किया, फोर्स लगाओ, पर नहीं, किसको परमिट किया, अपनी फील्ड को परमिट किया कि जाओ इनके बीच की फील्ड को वीक कर दो। अब ये समझ में आ गया, कभी इस टर्म से कंफ्यूज नहीं होंगे। permittivity मतलब अपनी फील्ड को परमिट करना कि जाओ चार्जेस की बीच की फील्ड को डिक्रीज कर दो, जिसकी वजह से फोर्स डिक्रीज। मतलब जितनी ज्यादा permittivity of medium उतनी कम फोर्स बिटवीन टू चार्जेस। यहां तक क्लियर हुई बात, यहां तक क्लियर हुई बात। फिर देखो हमने पाया, हमने पाया, हमने पाया कि ये जो एप्सिलॉन की वैल्यू है, जो एप्सिलॉन की वैल्यू है, this is found minimum for vacuum, या इसी को आप बोलते हो फ्री स्पेस। तो वैक्यूम या फ्री स्पेस में हमने पाया कि एप्सिलॉन की वैल्यू मिनिमम है, जिसका मतलब फोर्स कैसी होगी, मैक्सिमम होगी। फोर्स कैसी होगी, मैक्सिमम होगी। यानी दो चार्जेस के बीच की फोर्स सबसे ज्यादा किसमें होती है, वैक्यूम में। सही बात है भाई, वैक्यूम में कोई मटेरियल ही नहीं है जो खुद को परमिट करे कि जाओ फोर्स को तोड़ो, कुछ है ही नहीं। इसलिए टू इलेक्ट्रिक चार्जेस के बीच की फोर्स मैक्सिमम कहां होगी, वैक्यूम में। वहां कोई चीज है ही नहीं जो परमिट हो जाए कि जाओ तोड़ो, उसके पास कोई पार्टिकल ही नहीं जिससे बोले जाओ तोड़ के आओ, कुछ नहीं है। किसी और मीडियम में जाएगा तो भाई उसके पास अपने पार्टिकल होंगे, कहेगा हम परमिट करते हैं, जाके तोड़ दो और फोर्स को डिक्रीज कर दो। जरा नोट कर लें, मिटार के आगे बताएं आपको। बहुत ही हलवा सा लेक्चर है, लास्ट में एक बढ़िया न्यूमेरिकल कराएंगे जिससे सारा कंसेप्ट आपका क्लियर होगा।
What is the force between two charges? Force between two charges is 1 by 4 pi epsilon Q1 Q2 by R square. Epsilon is a property of medium, जिसको बोलते हैं permittivity of medium. Epsilon जितना ज्यादा फोर्स उतनी कम। मिटा रहे? ओके। अच्छा, फिर हमने आपसे क्या बोला कि एप्सिलॉन की वैल्यू, एप्सिलॉन की वैल्यू हमने पाया मिनिमम है, मिनिमम है इन वैक्यूम या फ्री स्पेस, या उसी को कई बार एयर भी बोल देते हैं, बोलना नहीं चाहिए पर हम लोग के सिलेबस में एयर वैक्यूम सेम ट्रीट होता है, जबकि एयर थोड़ा म-, भाई एयर में तो मॉलिक्यूल्स आते हैं, पर मान लेते हैं करीब करीब से। तो हमने पाया एप्सिलॉन की वैल्यू मिनिमम है, सबसे कम फोर्स को वीक करता है, मतलब force between two charges will be maximum in vacuum, free space या एयर, और किसी और मीडियम में डालोगे तो फोर्स डिक्रीज करेगी। यानी यहां से एक बात साफ है। अच्छा, permittivity of free space को हम एप्सिलॉन not बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Epsilon naught. Epsilon naught, naught मतलब कोई मीडियम नहीं है, कोई मीडियम नहीं मतलब वैक्यूम है, एप्सिलॉन not. और force between two charges in air को हम रिप्रेजेंट कर लेते हैं एफ नॉट से, कोई दिक्कत? एफ नॉट मतलब कोई मीडियम नहीं है। मतलब हम ये कह रहे हैं कि किसी भी मीडियम की permittivity will always be greater than permittivity of vacuum. Clear है ये बात? Permittivity of any medium will be greater than permittivity of vacuum. Permittivity of vacuum की वैल्यू हमें पता है, it is 8.85 into ten to the power minus twelve coulomb square per newton metre square. Coulomb square per newton metre square, SI unit में इसकी ये वैल्यू है 8.85 ten to the power minus twelve coulomb square plus newton metre square. This is the minimum value of permittivity. किसी भी और मीडियम में जाओगे तो permittivity of medium इससे ज्यादा होगी। अच्छा, permittivity ज्यादा होगी तो फोर्स को वो और कम कर देगा। फोर्स यहां पे क्या थी? मैक्सिमम। किसी और मीडियम में वो ज्यादा परमिट करेगा, यानी force in any medium will be less than force in air. अगर दो चार्जेस के बीच में एयर में कुछ फोर्स निकाली है और चार्जेस सेम रखो, डिस्टेंस सेम रखो, बाकी सब सेम रखो, और उन्हीं चार्जेस को किसी मीडियम में डाल दो, तो फोर्स हमेशा डिक्रीज करेगी, क्योंकि किसी भी मीडियम की permittivity एयर से या वैक्यूम से ज्यादा। किसी भी मीडियम में डालोगे तो वो अपनी लाइंस को बहुत ज्यादा परमिट करेगा कि जाओ फोर्स को वीक करो। यानी force between two charge particle is maximum in vacuum या फ्री स्पेस या एयर।
And force in any medium is less than force between the same two charge particles kept at safe separation. ये भी बात है, जितने सेपरेशन में एयर में रखा था उतने ही सेपरेशन में रखो। अब उसमें चेंज वेंज कर दोगे तो कहानी बदल जाएगी भाई, पास ले आओगे तो फोर्स बढ़ ही जाएगी। वही सेपरेशन पे अगर रखोगे तो हो ही नहीं सकता कि किसी मीडियम में फोर्स एयर से ज्यादा आए। दो चार्ज पार्टिकल के बीच में अगर मैक्सिमम मस्त फोर्स चाहिए तो उनको फ्री स्पेस में छोड़ दो, वहां कोई है ही नहीं जो इनको अपनी पार्टिकल्स को परमिट करके इनकी फोर्स को तोड़े। किसी भी मीडियम में डालोगे तो वो अपने पार्टिकल्स को डालकर इनकी फोर्सेस को कम कर देगा। ये कंसेप्ट है permittivity का। क्लियर है यहां तक? यहां तक बात एकदम अच्छे से क्लियर, अच्छे से क्लियर हो गई। Force in any medium is less than force in air, permittivity of any medium is greater than permittivity of air, and permittivity of air या free space vacuum is 8.85 into ten to the power minus twelve. यहां तक क्लियर हुआ? नोट करें, मिटा दें। क्लियर, एकदम अच्छे से क्लियर है। किसी भी मीडियम में डाला तो फोर्स डिक्रीज। अच्छा, बहुत बढ़िया। अब जैसे permittivity ऑफ एयर हमने देखी कितनी है, permittivity of free space हमने देखी कितनी है, 8.85 into ten to the power minus twelve coulomb square per newton metre square. This is the minimum value of permittivity. जैसे मान लो permittivity ऑफ वाटर की वैल्यू हम देखें तो permittivity ऑफ वाटर की वैल्यू करीब करीब 7.12 into ten to the power minus ten coulomb square per newton metre square. देखो इससे ज्यादा हो गई कि नहीं वैल्यू। अब अगर permittivity बढ़ गई है तो फोर्स कम हो जाएगी, यानी वाटर में दो चार्जेस के बीच की फोर्स एयर के मुकाबले में कम होगी, क्योंकि permittivity इसकी बढ़ रही है। वाटर ज्यादा परमिट करेगा अपने पार्टिकल्स को कि जाके फोर्स को वीक करो। जैसे हम ग्लास की बात करें, permittivity of glass, particularly plexi glass, क्योंकि ग्लास तो अलग-अलग तरह के होते हैं, तो हमने ग्लास की बात की तो हमने देखा 3.01 into ten to the power minus eleven coulomb square per newton metre square. Glass की बात करें तो ग्लास की permittivity भी एयर से ज्यादा है। तो मैं यही बता रहा हूं, permittivity of air is found to be minimum, और क्योंकि permittivity मिनिमम है इसलिए force between any two particle in air is found to be maximum. Air बोलो या वैक्यूम बोलो, किसी भी और मीडियम की permittivity देखी, permittivity of any medium is greater than permittivity of free space. Note कर लो, इन सब वैल्यूज याद नहीं करनी है, सिर्फ एयर वाली चाहो तो याद रख सकते हो, वैक्यूम वाली पेपर में दी होती है पर चाहो तो याद रख सकते हो, बाकी और कोई चीज आपको नोट नहीं, मतलब याद नहीं करनी है, ऐसे समझने के लिए लिख सकते हो। This you don't have to learn.
अच्छा, अब क्या हुआ, सबने कहा कि यार ऐसे इतनी वैल्यूज कौन याद करेगा, अभी permittivity किसी और चीज की, किसी और चीज की, माइका की आ जाएगी, ग्लास में भी बहुत से होते हैं, तरह तरह के ग्लास होते हैं, हाँ, अलग अलग मीडियम की अलग ऑयल आ जाएंगे, अलग अलग तरह के लिक्विड आ जाएंगे, अल्कोहल, सबकी permittivity ऐसे पढ़ेंगे नहीं। इसको आसान करने के लिए हम एक नया टर्म इंट्रोड्यूस करने जा रहे हैं, which is relative permittivity. Relative permittivity. इन्होंने कहा इतनी लंबी लंबी वैल्यू हटाओ यार, हमें कहते हैं relative permittivity is equals to permittivity of medium with respect to air. Simple, बहुत simple. Relative permittivity, permittivity of any medium with respect to air, है ना। यानी किसी भी मीडियम की permittivity निकालनी है तो उसको एयर से कंपेयर कर लो कि एयर से कितने गुना ज्यादा permittivity है, है ना। Permittivity of medium air से कितने गुना ज्यादा है, भाई सब तो ज्यादा होनी है, ये तो श्योर है, एयर की सबसे कम है, कितने गुना ज्यादा, कितने गुना ज्यादा, ये पता चल जाए तो काम बन जाएगा। Permittivity of any medium will be E R times E naught. देखो ये आपको पता है permittivity ऑफ एयर। अगर कोई आपको relative permittivity बता दे कि कितने गुना मीडियम की permittivity एयर से ज्यादा है, तो आप मीडियम की permittivity निकाल सकते हो। तो ये सब याद करने की जरूरत नहीं है। इससे अच्छा हम क्या समझ लें, relative permittivity. हमें relative permittivity मिल जाए वाटर की तो हम वाटर की permittivity निकाल लेंगे। रिलेटिव मतलब कि वो एयर से कितने गुना ज्यादा है।